मोर दुलरुआ देशवासी हो, जोहार। दुई दिन पहले कर कुछ अद्भुत तस्वीर, कुछ यादगार पल अभो मोर आंखी कर सामने है। एकरे बर ए बार मन की बात कर शुरुआत मैं वही समय से करत हूं, वही पल से करत हूं। टोक्यो ओलंपिक्स में भारतीय खिलाड़ी मन ला तिरंगा लेकर चलत देख के मैं ही नहीं बल्कि पूरा देश रोमांचित हो उठिस। पूरा देश हरे जैसे एक होए के अपन ए योद्धा मन से कहिस, विजयी भव, विजयी भव। जब एक खिलाड़ी भारत से गए रहिन तो मौके इमन से बातचीत करे कर, उनकर बारे में जाने कर और देश ला बताए कर अवसर मिल पाए रहिस। एक खिलाड़ी मन जीवन कर कईयो ठन चुनौती मन ला पार कर के यहाँ पहुंचिन है। आज उनकर पास राउर प्यार और सहयोग कर ताकत है। एकरे बर आई मिल करके अपन जम्मो खिलाड़ी मन बर अपन शुभकामना देई, उनकर हौसला बढ़ाई। सोशल मीडिया पर ओलंपिक्स खिलाड़ी मन के सहयोग खातिर हमर विक्ट्री पंच कैंपेन अब शुरू हो चुकी से। रौरे भी अपन टीम कर साथ अपन विक्ट्री पंच शेयर करी, भारत खातिर चीयर करी। संगी हो, जो देश बर तिरंगा उठायल उनकर सम्मान में भावना मन से भर जाना स्वाभाविक ही है। देशभक्ति करे भावना हम सब ला जोड़ेल। कल यानी 26 जुलाई के कारगिल विजय दिवस भी है। कारगिल कर युद्ध भारत कर सेना मन के शौर्य और संयम कर ऐसन प्रतीक है जेला पूरा दुनिया देखिस है। ए बार ए गौरवशाली दिवस भी अमृत महोत्सव कर बीच में मनाल जाही। एकरे बर ए और भी विशेष हो जात है। मैं चाहूं कि रौरे कारगिल कर रोमांचित कर दहे वाला गाथा ला जरूर पढ़ी। कारगिल कर वीर मन ला हम सब झे नमन करी। संगवारी हो, ए बार 15 अगस्त के देश अपन आजादी कर पचहत्तरवां साल में प्रवेश करत है। ये हमर बहुत बड़ा सौभाग्य है कि जे आजादी खातिर हमर देश हरे सदियों कर इंतजार करिन, ओकर पचहत्तरवां वर्ष होए के हम साक्षी बनत ही। रौरे मन ला याद हो ही आजादी कर पचहत्तर साल मनाए बर 12 मार्च के बापू के साबरमती आश्रम से अमृत महोत्सव कर शुरुआत करल गए रहीस। यही दिन बापू जी कर दांडी यात्रा ला भी फिर से जीवित करल गए रहीस। तब से जम्मू कश्मीर से लेके पुडुचेरी तक, गुजरात से लेकर पूर्वोत्तर तक देश भर में अमृत महोत्सव से जुड़ल कार्यक्रम चलत हैं।
कईयन ठन ऐसन घटना मन, ऐसन स्वाधीनता सेनानी जिनकर योगदान तो बहुत बड़ा है, लेकिन उतना उनकर चर्चा नहीं हो पाई से आज लोग उनकर बारे में भी जान पात हैं। अब जैसे मोराइंग डे ला ही ले ली, मणिपुर कर छोटा सा कस्बा मोराइंग कभी नेताजी सुभाष चंद्र बोस कर इंडियन नेशनल आर्मी यानी आईएनए कर एगो बहुत प्रमुख ठिकाना रहिस। यहाँ आजादी कर पहले ही आईएनए कर कर्नल शौकत मलिक जी झंडा फहराए रहिन। अमृत महोत्सव कर दौरान 14 अप्रैल के वही मोराइंग में एक बार फिर तिरंगा फहराल गईस। ऐसन कितना ही स्वाधीनता सेनानी और महापुरुष हैं जेमन ला अमृत महोत्सव में देश हरे याद करत है। सरकार और सामाजिक संगठन कर तरफ से भी लगातार एमन से जुड़ल कार्यक्रम आयोजित करल जात है। ऐसने एगो आयोजन ए बार 15 अगस्त के होए बर जात है। ए एगो प्रयास है राष्ट्रगान से जुड़ल। सांस्कृतिक मंत्रालय कर कोशिश है कि ए दिन ज्यादा से ज्यादा भारतवासी मिल के राष्ट्रगान गाएं और एकर खातिर एगो वेबसाइट भी बनाल गई है, राष्ट्रगान डॉट इन। ए वेबसाइट कर मदद से आप राष्ट्रगान गा के ओके रिकॉर्ड कर पाब और ए अभियान से जुड़ पाब। मोके उम्मीद है रौरे मन ए अनोखा पहल से जरूर जुड़ब। यही तरह के बहुत सारा अभियान, बहुत सारा प्रयास रौरे मन ला आए वाला दिन में देखे भर मिलही। अमृत महोत्सव कोनो सरकार कर कार्यक्रम नहीं है, कोई राजनीतिक दल कर कार्यक्रम नहीं है, एक कोटि कोटि भारतवासी मन कर कार्यक्रम है। हर स्वतंत्र और कृतज्ञ भारतीय कर अपन स्वतंत्रता सेनानी मन ला नमन है। और ए महोत्सव कर मूल भावना कर विस्तार तो बहुते विशाल है। ये भावना है अपन स्वाधीनता सेनानी मन के मार्ग पर चलना, उनकर सपना कर देश बनाना। जैसे देश कर आजादी कर मतवाला स्वतंत्रता बर एकजुट होए गए रहिन, वैसे ही हमन ला भी देश कर विकास बर एकजुट होना है। हमन ला देश बर जीना है, देश बर काम करना है और एमे छोटे छोटे प्रयास भी बड़ा नतीजा लाए देते हैं। रोज कर कामकाज करते हुए भी हमन राष्ट्र निर्माण कर सकत ही, जैसे वोकल फॉर लोकल। हमर देश के स्थानीय उद्यमी मन, कलाकार मन, शिल्पकार मन और बुनकर मन ला सहयोग करना हमर सहज स्वभाव में होना चाहिए। सात अगस्त के आए वाला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस एगो ऐसन अवसर है जब हमन प्रयास पूर्वक भी ये काम कर सकत ही।
राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कर साथ बहुत ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जुड़ल है। यही दिन 1905 में स्वदेशी आंदोलन कर शुरुआत भी होए रहीस। भैया बहनी हो, हमर देश कर ग्रामीण और आदिवासी इलाका में हैंडलूम कमाई कर बहुत बड़ा साधन है। ये ऐसन क्षेत्र है जेकर से लाखों महिला मन, लाखों बुनकर और लाखों शिल्पी जुड़िन है। राउर छोटा छोटा प्रयास बुनकर मन में एगो नया उम्मीद जगाए देही। रौरे खुद कुछ न कुछ खरीदी और अपन बात दूसर ला भी बताई। और जब हमन आजादी कर 75 साल मना थी तब तो इतना करना हमर जिम्मेदारी भी बनत है। भैया बहनी हो, रौरे देखे हो साल 2014 कर बाद से ही मन कर बात में हमन अक्सर खादी कर बात करत ही। ए राउर प्रयास है कि आज देश में खादी कर बिक्री कई गुना बढ़ गई से। का कोई सोच सकत है कि खादी कर कोनो स्टोर से एक दिन में एक करोड़ रुपया से भी अधिक कर बिक्री हो सकत है? लेकिन रौरे एला भी कर दिखाए ही। रौरे मन जब भी कहीं पर खादी कर कुछ खरीदथी ना, तो एकर लाभ हमर गरीब बुनकर भैया बहनी मन के ही होल। एकरे बर खादी खरीदना एक तरह से जन सेवा भी है, देश सेवा भी है। मोर राउर मन से एगो बिनती है कि रौरे सब मोर प्यारा भाई बहन मन ग्रामीण इलाका में बन रहल हैंडलूम कर उत्पाद ला जरूर खरीदी और okay hashtag my handloom my pride कर साथ शेयर करी। भैया बहनी हो, बात जब आजादी के आंदोलन और खादी के हो तो पूज्य बापू ला याद करना तो स्वाभाविक है। जैसे बापू के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन चले रहीस, इसने आज ही हर देशवासी ला भारत जोड़ो आंदोलन कर नेतृत्व करना है। ये हमर कर्तव्य है कि हम अपन काम ऐसे करी जो कि विविधता से भरल हमर देश ला जोड़े में मददगार हो। तो आई हमन अमृत महोत्सव के दिन ए अमृत संकल्प लेई कि देश ही हमर सबसे बड़ा आस्था, सबसे बड़ा प्राथमिकता बनल रहे। नेशन फर्स्ट, ऑलवेज फर्स्ट कर मंत्र कर साथ ही हमन ला आगे बढ़ना है। मोर दुलरुआ देशवासी हो, आज मैं मन कर बात सुनत जम्मो युवा साथी मन कर विशेष आभार व्यक्त करना चाहत हूं। अभी कुछ दिन पहले ही माई गोव की ओर से Mann Ki Baat के श्रोता मन के लेकर एगो लेखा जोखा तैयार करल गईस। एमे ए देखल गईस कि मन कर बात खातिर संदेश और सुझाव भेजे वाला में मुख्य रूप से कौन लोग हैं। तो ए जो पढ़ाई पढ़ल गईस, देख रेख करल गईस, ओकर बाद ए जानकारी सामने आईस कि संदेश और सुझाव भेजे वाला मन से करीब करीब 75% लोग 35 वर्ष कर आयु से कम के होते हैं। यानी भारत कर युवा शक्ति कर सुझाव Mann Ki Baat ला हमेशा दिशा देत हैं।
मैं एला बहुत अच्छा संकेत कर रूप में देखत हूं। मन की बात एगो ऐसन माध्यम है जहां सकारात्मकता है, संवेदनशीलता है। मन की बात में हम सकारात्मक बात करथी और एकर कैरेक्टर कलेक्टिव है। सकारात्मक विचार और सुझाव मन ला लेके भारत कर युवा मन के ए सक्रियता मोके बहुत खुशी देहल, बहुत आनंदित करल। मोके ए बात कर भी खुशी है कि मन कर बात कर माध्यम से मोके युवा मन के मन कर बात भी जाने कर अवसर मिलेल। संगी हो, राउर मन के सुझाव मन कर बात कर असली ताकत है। राउर सुझाव ही मन कर बात कर माध्यम से भारत कर विविधता ला प्रगट करल। भारतवासी मन के सेवा और त्याग कर जो एगो सुगंध है, खुशबू है, ओला चारों दिशा में फैलात हैं। हमर मेहनत कश युवा मन के इनोवेशन से सब ला प्रेरित करत हैं। मन कर बात में रौरे कई तरह के सुझाव भेजत ही। हम सब पर तो चर्चा नहीं कर पाती, लेकिन ओमे से बहुत से सुझाव ला मैं संबंधित विभाग ला जरूर भेजता हूं ताकि ओ पर आगे काम करल जा सके। संगी हो, मैं रौरेला साई प्रणीत जी कर प्रयास कर बारे में बताना चाहत हूं। साई प्रणीत जी एगो सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, आंध्र प्रदेश कर रहवैया हैं। पिछले बरिस वो देखिन कि उनकर यहाँ मौसम कर मार कर वजह से किसान भैया बहनी मन ला काफी नुकसान उठाना पड़त है। मौसम विज्ञान में उनकर दिलचस्पी बरसों से रहिस। एकरे बर ओ अपन दिलचस्पी और उनकर अंदर जो प्रतिभा है ओला किसान मनकर भलाई खातिर इस्तेमाल करे कर ओ फैसला करिन। अब वो अलग अलग डाटा सोर्स से मौसम कर डाटा खरीदथें, ओकर विश्लेषण करथें, ओकर पढ़ाई पढ़थें और स्थानीय भाषा में अलग अलग माध्यम से किसान मन कर पास जरूरी जानकारी पहुंचाथें। मौसम कर एकदम नया जानकारी कर अलावा प्रणीत जी अलग अलग मौसम कर स्थिति में लोग मन ला का का करना चाहिए एकर बारे में सुझाव भी देते। खासकर बाढ़ से बचे खातिर या फिर तूफान या बिजली गिरे पर कैसे बचल जाए, एकर बारे में भी ओ लोग मन ला बताथे। संगी हो, एक तरफ ए नौजवान सॉफ्टवेयर इंजीनियर कर ए प्रयास मन ला छुए वाला है, तो दूसरा तरफ हमर एगो और साथी हैं जो तकनीक कर प्रयोग करत हैं, उनकर ए प्रयोग भी रौरे मन ला अचंभित कर दही, आश्चर्य से भर दही। ए साथी हैं उड़ीसा कर संबलपुर जिला कर एगो गांव में रहे वाला श्रीमान ईसाक मुंडा जी। ईसाक जी कभों एगो दिहाड़ी मजदूर के रूप में काम करत रहिन, लेकिन अब वो इंटरनेट कर दुनिया कर एगो बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति बन गई हैं। अपन यूट्यूब चैनल पर वो ढेरे चकन रुपया कमात हैं। वो अपन वीडियो में स्थानीय व्यंजन, पारंपरिक खाना बनाए कर जो तरीका है ओला, अपन गांव, अपन जीवन जिए कर तरीका, परिवार और अपन खान पान कर आदत ला बहुत प्रमुखता से दिखाते।
एगो यूट्यूबर के रूप में उनकर यात्रा मार्च 2020 में शुरू हुए रहिस। ओ उड़ीसा के मशहूर स्थानीय व्यंजन पखाल से जुड़ल एगो वीडियो पोस्ट करे रहिन। तब से वो सैकड़ों वीडियो पोस्ट कर चुकिन है। उनकर ए प्रयास कई कारण से सबसे अलग है, खासकर एकर बर और की एकर से शहर में रहे वाला लोग मन ला ओ जीवन शैली देखे कर अवसर भेटायल जेकर बारे में वो बहुत कुछ नहीं जानते। इसाक मुंडा जी संस्कृति और भोजन दोनों ला बराबर मात्रा में मिलाए के आनंद लेत हैं और हमन सब झेला प्रेरणा भी देत हैं। संगवारी हो, जब हमन तकनीक कर चर्चा करत ही तो मैं एगो और बहुत बढ़िया विषय कर चर्चा करना चाहत हूँ। रौरे हाल फिलहाल में पढ़े हो, देखे हो कि आईआईटी मद्रास कर एगो पढ़वैया हैं, उनकर तरफ से एगो नया शुरुआत करल गई से। ओ एगो थ्री प्रिंटेड हाउस बनाइन है। थ्री प्रिंटिंग करके घर कर निर्माण। आखिर होइस कैसे? असल में ए स्टार्टअप हरे सबसे पहले थ्री प्रिंटर में एगो थ्री डायमेंशनल डिजाइन ला फीड करिन और फिर एगो विशेष प्रकार के कंक्रीट कर माध्यम से परत दर परत एगो थ्री संरचना बनाए दहिन। रौरेला ये जान के खुशी हुई कि देश भर में ए प्रकार के कई ठन प्रयोग होते हैं। एगो समय रहिस जब छोटे छोटे निर्माण कार्य कर काम में भी बरसों लग जात रहिस, लेकिन आज तकनीक कर वजह से भारत में स्थिति बदलत है। कुछ समय पहले हमन दुनिया भर कर ऐसन इनोवेटिव कंपनी मन ला आमंत्रित करे बर एगो global housing technology challenge launch करे रहन। ये देश में अपन तरह कर एगो अलग तरह के अनोखा प्रयास है। एकरे बर हमन एमन ला लाइट हाउस प्रोजेक्ट कर नाम देहे रहन। फिलहाल देश में छह अलग अलग जगह पर लाइट हाउस प्रोजेक्ट पर तेजी से काम चलत है। ए लाइट हाउस प्रोजेक्ट में नया टेक्नोलॉजी और नवाचारी तौर तरीका मनकर इस्तेमाल करल जात है। एकर से निर्माण कर जो समय लगत है वो तो कम होइए जात है, साथे साथ जो घर बनत है वो अधिक टिकाऊ, किफायती, कम पैसा वाला और ढेरेच आराम देहे वाला होत है। मैं हालेच में ड्रोन कर माध्यम से ए प्रोजेक्ट मनकर समीक्षा भी करे रहन और एक कार्य मनकर प्रगति ला भी सीधा सीधा देखे रहन। इंदौर के प्रोजेक्ट में ईंटा और मोर्टार वाला दीवाल कर जगह pre fabricated sandwich panel system कर इस्तेमाल करल जात है। राजकोट में लाइट हाउस फ्रेंच टेक्नोलॉजी से बनाल जात है, जेमे टनल कर जरिए मोनोलिथिक कंक्रीट कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी कर इस्तेमाल होत है। ए तकनीक से बनल घर आपदा मन कर सामना करे में कहीं अधिक सक्षम हुई। चेन्नई में अमेरिका और फिनलैंड कर technology pre cast concrete system कर उपयोग करल जात है।
एकर से मकान जल्दी भी बनही और लागत भी कम आ जाही। रांची में जर्मनी कर थ्री कंस्ट्रक्शन सिस्टम कर प्रयोग करके घर बनाल जाही। एमे हर कमरा मन ला अलग से बनाल जाही, फिर पूरा संरचना ला वही तरह जोड़ देहल जाही जैसे ब्लॉक वाला खिलौना मन ला जोड़ देहल जायल। अगरतला में न्यूजीलैंड कर तकनीक कर उपयोग करके स्टील फ्रेम कर साथ मकान बनाल जात है, जो बड़ा भूकंप ला भी झेल सकत है। वहीं लखनऊ में कनाडा कर तकनीक कर इस्तेमाल करल जात है। एमे प्लास्टर और पेंट के जरूरत नहीं होही और तेजी से घर बनाए खातिर पहले से ही तैयार दीवाल मन कर प्रयोग कर लेहल जाही। संगी हो, आज देश में ए प्रयास होत है कि ए प्रोजेक्ट इंक्यूबेशन सेंटर कर तरह काम करें। एकर से हमर जो योजना बनाए वाला है, हमर जो घर बनाए वाला है, जो इंजीनियर हैं और जो छात्र हैं, वो नया तकनीक ला जान पाही और ओकर परीक्षण भी कर पाही। मैं ए बात मन ला खास तौर पर अपन युवा मन बर साझा करत हूं, ताकि हमर युवा राष्ट्र कर हित में नया तकनीक, नया नया क्षेत्र कर ओर प्रोत्साहित हो सकें। मोर दुलरुआ देशवासी हो, रौरे अंग्रेजी कर एगो कहावत सुने हो, to learn it to grow, यानी सीखना ही आगे बढ़ना है। जब हम कुछ नया सीखथी तो हमर बर प्रगति कर नया नया रास्ता खुद ब खुद खुल जायल, अपन आप खुल जायल। जब भी बताल रास्ता से हट के कुछ नया करे कर प्रयास होई से तो मानवता खातिर नया नया दरवाजा खुलिन है। एगो नया युग कर आरंभ होई से, शुरुआत होई से। और रौरे देखे हो, जब कहीं कुछ नया होयल तो ओकर परिणाम हर कोई ला भी आश्चर्यचकित कर देहल। अब जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि वो कौन सा राज्य है जेला रौरे मन सेव कर संघे जोड़ब, तो जाहिर है कि रौरे मन कर मन में सबसे पहले हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड कर नाम आए जही। पर अगर मैं कहूं कि ए सूची में रौरे मणिपुर ला भी जोड़ ले, तो रौरे हो सकत है कि आश्चर्य से भर जाई। कुछ नया करे कर जो हमर जज्बा है, ओकरे से भरल युवा जो हैं वो मणिपुर में एक कारनामा ला कर के दिखाई दीन है। आजकल मणिपुर कर उखरुल जिला में सेव कर खेती बहुत जोर पकड़त है। यहाँ कर किसान अपन बगान में सेव उगात हैं। सेव उगाए बर ये लोग बकायदा हिमाचल प्रदेश जाए के प्रशिक्षण भी प्राप्त करीन है और यही में से एगो है टीएस रिंग फामी योंग। ए पेशा से एगो एरोनॉटिकल इंजीनियर है।
वो जो है अपन पत्नी श्रीमती टीएस एंजेल कर साथ मिलके सेब कर पैदावार करिन है। यही तरह अवुंगशी शिमरे ऑगस्टीना ए हरे भी अपन बगान में सेव कर उत्पादन करिन है। अवुंगशी दिल्ली में काम करत रहिन, ये छोड़ के वो अपन गांव लौट गईन और सेव कर खेती शुरू कर दहिन। मणिपुर में आज ऐसन कई गो सेव उगवैया हैं जो कुछ अलग और नया करके दिखाए दहिन है। तो संगवारी हो, हमर आदिवासी समुदाय में बोइर हर बहुत लोकप्रिय है। आदिवासी समुदाय कर लोग हमेशा से बोइर कर खेती करते हैं, लेकिन कोविड 19 महामारी कर बाद एकर खेती विशेष रूप से बढ़त जात है। त्रिपुरा कर ऊना कोटी कर ऐसने ही 32 साल कर एगो मोर युवा संगी हैं विक्रमजीत चकमा। ओ हरे बेर कर खेती कर शुरुआत कर के काफी मुनाफा भी कमाइन है और अब ओ लोग मन के बेर कर खेती करे बर प्रेरित भी करत हैं। राज्य सरकार भी ऐसन लोग कर मदद खातिर आगे आई से। सरकार कर तरफ से इनकर बर कई गो विशेष नर्सरी बनाल गई से ताकि बेर कर खेती से जुड़ल लोग मन कर मांग ला पूरा करल जा सके। खेती में नवाचार होत है भैया बहनी हो, तो खेती कर जो अलग से जो उत्पादन होत है ओकर संगे संगे ओहू में नया नया प्रयोग देखे बर मिलत है। संगता हो, मोके उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में करल एगो प्रयास कर बारे में भी पता चली से। कोविड कर दौरान ही लखीमपुर खीरी में एगो अनोखा पहल हुई से। उहां कर महिला मन ला केला कर बेकार तना से फाइबर बनाए कर ट्रेनिंग देहे कर काम शुरू करल गईस। वेस्ट से बेस्ट करे कर रास्ता। केला कर तना ला मशीन से काट के और मशीन कर मदद से बनाना फाइबर माने केला फाइबर तैयार करल जात है, जो जूट और चाहे सन कर तरह ही होयल। ए फाइबर से हाथ कर बैग बनाल जात है, चटाई, दरी, कितना ही चीज बनाल जात है। एकर से एक तो फसल कर कचरा कर इस्तेमाल शुरू हो गई से और वहीं दूसर तरफ गांव में रहे वाला जो हमर बहन बेटियां हैं उमन ला आय करेगो साधन मिल गई से। बनाना फाइबर कर एक काम से एगो स्थानीय महिला ला कम से कम 400 से 600 रुपया प्रतिदिन कर कमाई हो जात है। लखीमपुर खीरी में सैकड़ों एकड़ जमीन पर केला कर खेती होयल। केला कर फसल कर बाद आमतौर पर किसान ला एकर तना ला फेंके बर अलग से खर्चा करना पड़त रहिस। अब तो उनकर ए पैसा भी बच जात है, यानी आम कर आम और गुठली के दाम। ए कहावत हिया बहुत ही सुघर ढंग से बैठत है। संगवारी हो, एक और बनाना फाइबर से ये सब उत्पाद बनाल जात है तो वहीं दूसरा तरफ केला कर आटा से डोसा और गुलाब जामुन जैसन स्वादिष्ट व्यंजन भी बनत है। कर्नाटक कर उत्तर कन्नड़ और दक्षिण कन्नड़ जिला में महिला मन ए अनूठा काम करत हैं।
ये शुरुआत भी कोरोना काल में ही हुई से। ए महिला मन हरे न सिर्फ केला कर आटा से डोसा, गुलाब जामुन जैसा चीज बनात हैं, बल्कि एकर तस्वीर ला सोशल मीडिया पर भेजत भी हैं। जब ज्यादा लोग मन ला केला कर आटा के बारे में पता चलिस तो उनकर मांग भी बढ़िस और ए महिला मन कर आमदनी भी। लखीमपुर खीरी कर तरह ही हिया पे भी ये जो नया नया बात है, ये जो नया नया उपाय है, ओला हिया पर महिला मन ही आगे बढ़ात हैं। संगवारी हो, ऐसन उदाहरण जीवन में कुछ नया करे कर प्रेरणा बन जाते हैं। राउर मन के आसपास भी अनेक ऐसन लोग होही। जब राउर परिवार अपन मन कर बात करत होए तो रौरे एमन ला भी अपन गपशप में, अपन बातचीत में हिस्सा बनाई। कभी समय निकाल के बच्चा मन ला ऐसन प्रयास ला दिखाए बर ले जाई और अगर समय मिल जाए तो खुद भी ऐसन कुछ करके दिखाई। और हाँ, ये सब आप मोर नमो ऐप चाहे माई गोव पर साझा करब तो मोके बहुत अच्छा लगी। मोर दुलरुआ देशवासी हो, हमर संस्कृत ग्रंथ में एगो श्लोक है, आत्मार्थम जीवलोके अस्मिन् को न जीवति मानवः परम परोपकारार्थम यो जीवति स जीवति। अर्थात अपन बर तो संसार में हर कोई जियल, लेकिन वास्तव में वही व्यक्ति जियल जो परोपकार बर जियल, दूसर झेके उपकार भर जियल। भारत माता के बेटा बेटी मन के परोपकार कर प्रयास कर बात, यही तो है मन कर बात। आज भी ऐसे ही कुछ और साथी मन कर बारे में हमन बात करत ही। एगो साथी चंडीगढ़ शहर के हैं। चंडीगढ़ में मैं भी कुछ बरस तक रह चुके हूं। यह बहुत खुशमिजाज, बहुत सुंदर शहर है। हिया रहे वाला लोग भी दिलदार हैं। और हाँ, अगर आप खाए के शौकीन ही तो हिया रौरेला आनंद आए जही। यही चंडीगढ़ के सेक्टर 29 में संजय राणा जी फूड स्टॉल चलाते और साइकिल पर छोला भटूरा बेचते। एक दिन उनकर बेटी रिद्धिमा और भतीजी रिया एगो आइडिया कर साथ उनकर पासे आइन। दोनों हरे उनसे कोविड वैक्सीन लगवाए वाला मन ला फ्री में छोला भटूरा खिलाए बर कहिन, तो ओ एकर बर खुशी खुशी तैयार हो गईन और ओ तुरंते ए अच्छा और नेक प्रयास ला शुरू भी कर देहिन। संजय राणा जी कर छोला भटूरा मुफ्त में खाए बर रौरेला ये दिखाना पड़ी कि रौरे ओही दिन वैक्सीन लगवाए ही। वैक्सीन कर मैसेज दिखाते ही ओ रौरेला स्वादिष्ट छोला भटूरा दे दी। कहते कि समाज में भलाई कर काम खातिर रुपया से ज्यादा सेवा भाव, कर्तव्य भाव के आवश्यकता होल।
संजय भाई यही ला सही साबित करत हैं। संगवारी हो, ऐसा ही एगो काम कर चर्चा आज करना चाहूं। ए काम होत है तमिलनाडु के नीलगिरी में। उहाँ राधिका शास्त्री जी एगो एम्बुरेक्स प्रोजेक्ट कर शुरुआत करिन है। ए प्रोजेक्ट कर ए मकसद है कि पहाड़ी इलाका में जो मरीज हैं उमन बर इलाज खातिर एगो आसान आए जाए कर साधन उपलब्ध करवाना। राधिका कुन्नूर में एगो कैफे चलाते हैं। ओ अपन कैफे कर साथी मन से एम्बुरेक्स खातिर फंड जुटाइन। नीलगिरी कर पहाड़ी पर आज छह गो एम्बुरेक्स सेवारत हैं और दूर दराज के हिस्सा में इमरजेंसी के समय मरीज मन के काम भी आते हैं। एम्बुरेक्स में स्ट्रेचर है, ऑक्सीजन सिलेंडर है, फर्स्ट एड बॉक्स है और ए नियर कई चीज कर व्यवस्था है। संगवारी हो, संजय जी हो चाहे राधिका जी, इनकर उदाहरण से पता चलत है कि हम अपन काम, अपन व्यवसाय, नौकरी करत करत भी सेवा कर काम कर सकत ही। संगवारी हो, कुछ दिन पहले एगो बहुत ही रुचिकर और बहुत ही भावुक कर देहे वाला एगो कार्यक्रम होइस, जेमे भारत और जॉर्जिया कर जो दोस्ती है ओला एगो नया मजबूती मिलिस। ए समारोह में भारत हरे सेंट क्वीन केटेवान के होली रेलिक यानी उनकर पवित्र स्मृति चिन्ह ला जॉर्जिया कर सरकार और हुआ कर जनता ला सौंप देहिन। एकर बर हमर विदेश मंत्री जी स्वयं हुआ गए रहिन। बहुत ही भावुक माहौल में होल ए समारोह में जॉर्जिया के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, अनेक धर्मगुरु और बड़ी संख्या में जॉर्जिया के लोग भी आए रहिन। ए कार्यक्रम में भारत कर बड़ाई में जो शब्द कहल गईस वो बहुत ही यादगार है। ए एगो समारोह हरे दोनों देश कर साथ ही साथ गोवा और जॉर्जिया के बीच कर संबंध ला भी बहुत मजबूत कर दीन है। ऐसन एकर बर काबर की सेंट क्वीन केटेवॉन कर ये जो पवित्र अवशेष है 2005 में गोवा के संत अगस्टाइन चर्च से मिले रहिस। भैया बहनी हो, राउर मन के सवाल हो ही कि ये सब का है, ये कब और कैसे होइस? असल में ये आज से 400-500 साल पहले कर बात है। क्वीन केटेवान जॉर्जिया के राज परिवार कर बेटी रहिन। 10 साल के कारावास के बाद 1624 में वो शहीद हो गए रहिन। एगो प्राचीन पुर्तगाली दस्तावेज कर मुताबिक संत क्वीन केटेवान कर हड्डी मनला पुराना गोवा कर संत अगस्टाइन कॉन्वेंट में रखल गए रहिस। लेकिन लंबा समय तक ए मानल जात रहिस कि गोवा में दफनाल उनकर अवशेष 1930 कर भूकंप में गायब हो गिन है। भारत सरकार और जॉर्जिया कर इतिहासकार मन, खोज करवैया मन।
आर्कियोलॉजिस्ट और जॉर्जियन चर्च कर दसियों साल कर अथक प्रयास कर बाद 2005 में ए पवित्र अवशेष ला खोजे में सफलता प्राप्त होए गए रहिस। ए विषय जॉर्जिया कर लोग मन बर बहुत ही भावनात्मक है। एकरे बर उनकर ऐतिहासिक, धार्मिक और आध्यात्मिक भावना ला ध्यान में रखते हुए भारत सरकार हरे ए अवशेष कर एगो अंश जॉर्जिया कर लोग मन ला भेंट देहे कर निर्णय कर लेहिन। भारत और जॉर्जिया कर साझा इतिहास कर ए अनूठा पक्ष ला संजोए रखे बर मैं आज गोवा कर लोग मन ला हृदय से धन्यवाद देना चाहूं। गोवा कईयो ठन महान आध्यात्मिक धरोहर कर भुइया रहिस है। संत अगस्टाइन चर्च यूनेस्को कर World Heritage Site Churches and Convents of Goa कर एगो हिस्सा है। मोर दुलरुआ देशवासी हो, जॉर्जिया से अब मैं रौरेला सीधे सिंगापुर लेके चलत हूं, जहां ए महीना कर शुरुआत में एगो और गौरवशाली अवसर सामने आइस है। सिंगापुर कर प्रधानमंत्री और मोर संगी ली सेन लुंग हाल ही में नया ढंग से बनाल सिलाट रोड गुरुद्वारा कर उद्घाटन करिन। ओ हरे पारंपरिक सिख पगड़ी भी पहने रहिन। ए गुरुद्वारा लगभग सौ साल पहले बने रहिस और यहाँ भाई महाराज सिंह ला समर्पित एगो स्मारक भी है। भाई महाराज सिंह जी हरे भारत कर स्वतंत्रता कर लड़ाई लड़े रहिन और ए पल जबकि हमन आजादी कर पचहत्तरवां साल मना थी तब और अधिक प्रेरक बन जायल। दू ठन देश मन कर बीच, लोग मन कर बीच जुड़ाव, ओला मजबूती ऐसन ही प्रयास से मिलल। एकर से ए भी पता चलेल कि सौहार्दपूर्ण माहौल में रहे कर और एक दूसरा कर संस्कृति ला समझे कर कतना महत्व है। मोर दुलरुआ देशवासी हो, आज मन कर बात में हमन अनेक विषय कर चर्चा करें। एगो और विषय है जो मोर दिल के बहुत नजदीक है। ये विषय है जल संरक्षण के विषय। मोर बचपन जहां गुजरिस वहां पानी कर हमेशा से किल्लत रहत रहिस। हमन जमझे बारिश बर तरसत रहन और एकरे बर पानी कर एक एक बूंद ला बचाना हमर संस्कार कर हिस्सा रहिस है। अब जन भागीदारी से जल संरक्षण ए मंत्र हरे हुआ कर तस्वीर बदल दहिस है। पानी कर एक एक बूंद ला बचाना, पानी कर कोनो भी प्रकार कर बर्बादी ला रोकना, ए हमर जीवन शैली कर एगो सहज हिस्सा बन जाना चाहिए। हमर परिवार कर ऐसन परंपरा बन जाना चाहिए जेकर में हर एक सदस्य ला गर्व हो। संगी हो, प्रकृति और पर्यावरण कर रक्षा भारत कर सांस्कृतिक जीवन में, हमर दैनिक जीवन में रचल बसल है। उन्हें बारिश और मानसून हमेशा से हमर विचार, हमर दर्शन और हमर सभ्यता ला आकार देत आत है।
ऋतु संहार और मेघदूत में महाकवि कालिदास रे वर्षा ला लेके बहुत ही सुंदर वर्णन करिन है। साहित्य प्रेमी मन कर बीच में एक कविता मन आज भी बहुत लोकप्रिय है। ऋग्वेद कर पर्जन्य सुक्तम में भी वर्षा के सौंदर्य कर बहुत ही सुंदरता से वर्णन करल गई से। यही तरह श्रीमद् भागवत में भी काव्यात्मक रूप से पृथ्वी, सूर्य और वर्षा कर बीच कर संबंध ला विस्तार देहल गई से। अष्टौ मासान निपीतम यद भूमियाः च ओदमयं वसु स्वगोभिः मोक्तुम आरेभे पर्जन्यः काल आगते। मतलब कि सूरज हरे आठ महीना तक पानी कर रूप में हमर धरती माता कर संपत्ति ला लेहिस और अब मानसून कर मौसम में सूरज हरे यही हमर जो संपत्ति आहे नहीं ओला धरती मैया ला वापस लौटात है। सही में मानसून और बारिश कर मौसम सिर्फ सुंदर और बहुत सुहाना ही नहीं होल, बल्कि ए पोषण देहे वाला, जीवन देहे वाला भी होल। बरसात कर ए जो पानी हमन ला मिलत है ओ हमर आए वाला पीढ़ी खातिर है। ए हमन ला कभो नहीं भूलना चाहिए। आज मोर मन में ए विचार आइस कि काहे नहीं ए रोचक संदर्भ से मैं आज अपन बात ला समाप्त करूं। आप सभी ला आए वाला पर्व मन कर बहुत बहुत शुभकामना। पर्व और उत्सव कर समय ये जरूर याद रखब कि कोरोना अभी भी हमर बीच से गईस नहीं है। कोरोना से जुड़ल जो नियम कायदा है ओला रौरे मन ला भूलना नहीं है। रौरे स्वस्थ और प्रसन्न रही। बहुत बहुत धन्यवाद।